अगर आप तलाश में हैं all new mid size SUV या फिर एसयूवी सेगमेंट की गाड़ियों की, जिनमें आपको कंफर्ट फीचर्स और बोल्ड स्टाइलिश लुक के साथ में दमदार पावरफुल इंजन भी मिले और साथ में वर्ल्ड क्लास की सेफ्टी भी हो, तो जल्द ही भारत में लॉन्च होने वाली हैं सेवन नई मिड साइज की एसयूवी के साथ में कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट की भी कुछ नई शानदार गाड़ियां और लॉन्च होगी मारुति की न्यूली लॉन्च ग्रैंड विटारा का न्यू वेरिएंट एक्सएल और टोयोटा हाई राइडर का एक सेवन सीटर वेरिएंट जो कस्टमर के लिए एक काफ़ी ज़बरदस्त चॉइस होने वाला है। तो बात करते हैं न्यूली लॉन्च होने वाली और लेटेस्ट गाड़ियों के बारे में। और फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं टोयोटा मोटर्स की, जो एमपीवी सेगमेंट में अपनी एक न्यू सेवन सीटर लॉन्च करने वाली है, जो मारुति सुजुकी की अर्टिगा की बादशाहत को सीधे सीधे चैलेंज देने वाली है। और केवल मारुति अर्टिगा ही नहीं, लुक वाइज और फीचर्स वाइज टोयोटा मोटर्स की ये ऑल न्यू एमपीवी किया कैरेंस और रेनो ट्राइबर जैसी सभी एमपीवी को ज़बरदस्त कम्पीट करने वाली है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये किफ़ायती कीमत में अच्छे फीचर से लैस होने वाली है। और इसके बारे में जो फीचर्स की इंफॉर्मेशन अपडेट हुई है उसके अनुसार इसमें 1.3 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन होगा, फोर सिलेंडर का, जो 98 पीएस तक की पावर और 121 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। इसके अलावा ये एमपीवी 1.5 लीटर के पेट्रोल इंजन विकल्प के साथ भी आएगी, जो कि 106 पीएस की पावर और 137 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। और टोयोटा अपनी इस गाड़ी को 5 स्पीड मैनुअल और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ पेश करेगा और साथ में इसे फ्रंट व्हील ड्राइव सिस्टम के साथ में पेश किया जा रहा है। और देखने में आपको ये मिनी इनोवा फील होने वाली है। साथ में फीचर्स की बात करें तो ये 5 मीटर लंबाई में होगी और इसे डीएनजीए प्लेटफार्म पर डेवलप किया गया है। और इस एमपीवी में twin slate grille, sleek LED headlamp, angular fog lamp और स्लिम टेल लाइट्स देखने को मिलने वाले हैं। और स्मार्ट फीचर्स में big touch screen infotainment system, digital control air conditioner, इसके अलावा सेफ्टी के लिए six airbag, blind spot monitoring जैसे वर्ल्ड क्लास सिस्टम, साथ में हिल स्टार्ट असिस्ट, ईबीडी के साथ में एबीएस और व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसे सभी सेफ्टी फीचर्स इंक्लूड होंगे। और टोयोटा की इस ऑल न्यू एमपीवी में कोलाइजन वार्निंग और ब्रेकिंग के साथ में lane departure warning, front departure alert जैसे ऑटोनॉमस फीचर्स भी होने वाले हैं। और अगर टोयोटा मोटर्स अपनी इस ऑल न्यू एमपीवी को अर्टिगा के सेगमेंट में और अर्टिगा के प्राइस सेगमेंट में लॉन्च करता है तो कस्टमर के लिए काफ़ी ज़बरदस्त विकल्प होने वाला है। बात करते हैं इस ऑल न्यू गाड़ी के बारे में जो हाल फिलहाल में ही लॉन्च की गई है और ये देश की टॉप माइलेज देने वाली कारों में शामिल की गई है, जो कि सिंगल चार्जिंग पर 521 यानी 521 किलोमीटर का माइलेज देती है और इसकी बुकिंग भी स्टार्ट कर दी गई है, जिसे आप कंपनी की वेबसाइट से बुक कर सकते हैं। और इस गाड़ी में मिलती है 60.48 किलोवाट वाला बैटरी पैक जो 521 किलोमीटर का चार्जिंग देता है और 0 से 100 किलोमीटर की स्पीड तक पहुँचने के लिए इस कार को 7.3 सेकंड का टाइम लगता है। और इस गाड़ी में मिलते हैं ऐसे एक्स्ट्रा स्मार्ट फीचर्स जो करंटली दूसरी कंपिटिटिव गाड़ियों में शामिल नहीं हैं, जैसे कि रोटेबल 12.8 इंच का touch screen infotainment system, AC vent sunroof climate control, powered front सीटें, एक इलेक्ट्रिक टेलगेट और एडास जैसे वर्ल्ड क्लास फीचर, साथ ही बेहतरीन साउंड क्वालिटी के लिए 8 स्पीकर का Apple CarPlay, Android Auto connectivity और सेफ्टी फीचर्स के लिए 7 airbag, ABS, ESP, hill hold assist, 360 view degree camera और एडास सिस्टम के लिए 4 रडार को इसमें जोड़ा गया है। और देश की टॉप टू व्हीलर्स ऑटोमोबाइल्स कंपनियों में शामिल होंडा एक्टिवा ने अपना एक ज़बरदस्त ऑफर पेश किया है, जिसमें मात्र 5000 कैश देके आप एक्टिवा प्रीमियम या फिर डीएलएक्स स्कूटर अपने घर ले जा सकते हैं। और कंपनी इसके अलावा और भी एक से बढ़कर एक शानदार ऑफर दे रही है, जिसमें आपको पाँच हज़ार रुपये तक का कैशबैक ऑफर भी दिया जा रहा है। और ये ऑफर्स होंडा के तीनों स्कूटर्स एक्टिवा 125, एक्टिवा प्रीमियम और एक्टिवा डीएलएक्स पर अवेलेबल हैं और जिसका बेनिफिट आप पूरे मंथ में ले सकते हैं, यानी 31 अक्टूबर तक आप इसे बेनिफिट ले पाएंगे। और अगर ये ऑफर एक्सटेंड किया जाता है तो आपके लिए चैनल पर शेयर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट है, और जहां पर देश की सभी ऑटोमोबाइल्स कंपनियां अपने प्रोडक्ट को अपग्रेड करने पर लगी हुई हैं, वहां पर मारुति सुजुकी इंडिया भी अपने प्रोडक्टों का जहां पर latest update के साथ में रीलॉन्च कर रही है, वहां पर अपनी एक और पॉपुलर गाड़ी अर्टिगा का लेटेस्ट वर्जन लॉन्च करने वाली है। और ये अर्टिगा 2023 के नाम से लॉन्च की जाएगी और कार में सुपर डुपर फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। इसे माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम वाले पेट्रोल इंजन के साथ में लाया जा रहा है। साथ ही मारुति सुजुकी अर्टिगा 2023 के कई फीचर्स आपको बिल्कुल ऑल न्यू मिलने वाले हैं, जैसे कि 360 view degree surround view camera, 9 inch का टच स्क्रीन मल्टीमीडिया डिस्प्ले। इसके अलावा इसमें सुजुकी की स्मार्ट प्ले प्रो टेक्नोलॉजी जो वॉइस कमांड और कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करती है। इसके अलावा कनेक्टेड कार फीचर्स में गाड़ी की tracking, two away alert, tracking geo fencing, over speeding alert और रिमोट फंक्शन शामिल किए गए हैं। और अपडेटेड अर्टिगा को जहां मार्केट में लॉन्च करने की तैयारी चल रही है, वहां पर अगर आप भी चाहें तो इस ऑल न्यू अर्टिगा को परचेज कर पाएंगे जल्द ही। पावर के बारे में बात करें तो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ में 1.5 लीटर का 4 सिलेंडर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन इसमें मिलने वाला है। और अब देश में होने वाला है ऑटोमोबाइल्स कंपनियों का सबसे बड़ा कुंभ यानी कि ऑटो एक्सपो 2023, जो कि कोविड प्रतिबंधों के कारण 2022 में रद्द कर दिया गया था।
और इसमें भारत की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी मारुति सुजुकी भी अपने कुछ नए प्रोडक्ट को लॉन्च करने वाली है और तेरह से 18 जनवरी के बीच में होने वाले इस इवेंट में आप इन वाहनों को देख पाएंगे। इसमें जो गाड़ियां हैं उनके बारे में जो मारुति ने इंफॉर्मेशन अपडेट की है उसमें है ऑल न्यू फोर्थ जनरेशन की मारुति की मोस्ट पॉपुलर हैचबैक स्विफ्ट, यानी अब स्विफ्ट आपको फोर्थ जनरेशन में मिलने वाली है। अगर आप कुछ समय वेट कर लेते हैं तो आप बिल्कुल ऑल न्यू मारुति स्विफ्ट को परचेज कर पाएंगे, जिसे कि ऑटो एक्सपो के बाद मार्केट में अवेलेबल करा दिया जाएगा। और इस ऑल न्यू स्विफ्ट के अंदर बहुत ही शानदार एक्सटीरियर और इंटीरियर होने वाला है, जिसमें heads up display, wireless charger, side और कर्टन एयरबैग जैसे सिक्स टू सेवन एयरबैग और न्यू पीढ़ी का 1.2 लीटर का four cylinder K twelve C dual jet का 90 पी एस पावर वाला इंजन होगा। और स्विफ्ट के ऑल न्यू फीचर्स में ड्यूल जेट टेक्नोलॉजी और हाइब्रिड सिस्टम के साथ में automatic start stop system, performance and economy का जो बेहतर मिश्रण पेश करेगा। और न्यू जनरेशन स्विफ्ट पर फोर्स इंडक्शन के साथ में एक अधिक शक्तिशाली मोटर पेश की जाएगी, जो कि 5 स्पीड एमटी और 6 स्पीड ऑटोमेटिक शामिल किए जा रहे हैं। और अगर आप मोस्ट कंफर्टेबल लग्जरी सेगमेंट की गाड़ी देखना चाहते हैं सेवन सीटर सेगमेंट में, तो मर्सिडीज की इस ऑल न्यू गाड़ी को देख सकते हैं, जो कि महिंद्रा एक्सयूवी सेवन डबल ओ और टोयोटा की मोस्ट पावरफुल गाड़ियों को भी मात देती है। और मर्सिडीज की ये गाड़ी है मर्सिडीज बेंज ई क्यू बी, जो कि एक सेवन सीटर इलेक्ट्रिक एसयूवी है, जिसे कि ईयर एंड तक भारत में लॉन्च किया जा रहा है। और नेचुरली मर्सिडीज की इस गाड़ी में वर्ल्ड क्लास के सेफ्टी फीचर्स और कंफर्ट के साथ में मिलता है जबरदस्त माइलेज भी। सिंगल चार्जिंग पर 400 किलोमीटर से ज़्यादा का माइलेज इसमें मिलने वाला है। और इसमें है first all wheel drive system, जो 225 एचपी पावर के साथ में 390 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। और इसका दूसरा टीम है ई क्यू वी 350, जो 288 एचपी की पावर और 521 एनएम का जबरदस्त पीक टॉर्क देता है। और इस गाड़ी को AMG वर्जन में भी लॉन्च किया जा रहा है। तो आप चाहे all new compact SUV, mid size SUV या सेवन सीटर सेगमेंट में पावरफुल लग्जरी एमपीवी का इंतजार कर रहे हैं, आपके लिए चैनल पर डेली न्यू इन्फॉर्मेशन अपडेट की जा रही है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके AUTOMOBILE वर्ल्ड्स की हर इन्फॉर्मेशन से अपडेट रह सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। अगर आपकी कोई इंपॉर्टेंट AUTOMOBILE क्वेरी है तो कमेंट्स में लिखिए, इंस्टाग्राम पर फॉलो करके लाइव चैट कीजिए। नमस्कार दोस्तों।